हेलो एवरीवन, एक बार फिर से mission gyan के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। मैं दिनेश चौधरी। पिछली जो क्लास थी उसमें अपन ने पशु उत्पादों का विपणन और विपणन चैनल के बारे में चर्चा कर ली थी, कैसे उनको बेचा जाता है और कैसे उनका क्रय विक्रय किया जाता है, किस तरीके से किसान को लाभ दिया दिया जा सकता है, अर्थात पशुपालक कैसे लाभ कमा सकता है। आज की जो क्लास है, आज की क्लास में अपन पढ़ेंगे विभिन्न पशुओं में टीकाकरण कैसे किया जाता है और पशु बीमा योजनाओं के बारे में अपन चर्चा करेंगे। तो जो भी अपने साथी है उन सभी साथियों को आप शेयर कर दीजिएगा ताकि वो सारे साथी जुड़ सके और क्लास का आनंद ले सके। चलिएगा आज अपन स्टार्ट करते हैं पशुओं में टीकाकरण। देखिएगा, सबसे पहले अपन टीकाकरण की बात कर लेते हैं, कौन से पशु में कब टीका लगाया जाता है। गाय भैंस में, अगर गाय भैंस में मैं बात करूं तो तीन माह व भेड़ बकरी में दो माह की उम्र से कम उम्र में जानवरों में टीकाकरण नहीं किया जाता। अगर कोई गाय भैंस तीन महीने से कम उम्र का कोई बछड़ा है तो उसमें टीकाकरण नहीं किया जाता। अगर कोई भेड़ और बकरी का बच्चा तीन दो महीने से छोटा है तो उसमें टीकाकरण नहीं किया जाता। कहने का मतलब यह है कि गाय भैंस में तीन माह बाद अपन टीकाकरण कर सकते हैं और भेड़ बकरी में अपन दो माह बाद टीकाकरण कर सकते हैं, जन्म के दो माह बाद। क्लियर बताया जा सकता है। आगे अपन बात करते हैं टीकाकरण होता क्या है। सबसे पहले ये तो आपको पता होना चाहिए भाई, उनमें क्या किया जाता है, अपने विभिन्न रोगों के प्रति प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न करने के लिए जो औषधियां पहले बीमारी से पहले पूर्व उनके लगाई जाती है उसको अपन क्या कहते हैं, टीकाकरण कहते हैं। अब चलो, टीकाकरण का सबसे उपयुक्त समय मई जून में नवंबर दिसंबर माह होता है। याद रखिएगा, यहां से भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि टीकाकरण का सबसे उपयुक्त समय कौन सा है, तो कौन सा है भैया अपने, एक तो मई जून में है और एक नवंबर दिसंबर में है, सबसे अच्छा महीना रहता है टीकाकरण के लिए। ओके, <clears throat> अधिकतर टीके की क्षमता छह माह है या एक वर्ष होती है, अर्थात अपन ने जो टीका किसी पशु को लगाया है उसकी जो एंटीबॉडी बनी रहती है, अर्थात उसकी जो प्रतिजैविक क्षमता बनी रहती है वो या तो छह महीने तक बनी रह सकती है या फिर लगभग एक वर्ष तक बनी रहती है। अतः वर्ष में या दो बार, वर्ष में एक या दो बार छह माह या बारह माह से टीकाकरण करवाना चाहिए। विभिन्न बीमारियों के प्रति प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न करने के लिए अपन को जो अपने गाय भैंस भेड़ बकरी है उनमें या तो छह महीने से या फिर बारह महीने से या एक वर्ष में दो बार टीकाकरण करवाना चाहिए। क्लियर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, देखिएगा विभिन्न टीके और कौन कौन से पशुओं में कब आयु किस आयु में लगाए जाते हैं और अपन बात कर लेते हैं और कितनी इनकी मात्रा लगाई जाती है, तो इनके बारे में अपन बात कर लेते हैं। देखो, ये तो हो गया अपने टीके का नाम, ये बछड़ों की आयु कितने माह की आयु में लगाया जाता है, टीके की मात्रा कितनी मात्रा कहाँ में ली जाती है और पुनः टीकाकरण कब किया जाता है, ये इंपॉर्टेंट।
पहला है एचएस या गलघोटू वैक्सीन का जो टीका आता है, एचएस वैक्सीन का जो टीका होता है वो तीन माह की उम्र में लगता है। कब लगता है भैया? शुरुआत में तीन माह की उम्र में लगता है। और उसकी जो डोज रखी जाती है वो कितनी रखी जाती है अपने? पांच एम एल। कितनी रखी जाती है भैया? पांच एम एल। और ये प्रति वर्ष लगता है, मतलब एक वर्ष में एक बार लगता है। क्लियर बताया जा सकता है, एक वर्ष में एक बार ये टीका लगता है। फिर आता है बीक्यू, ब्लैक क्वार्टर, चुरचुरिया। चुरचुरिया रोग अपन ने पढ़ा था, पहले रोग सारे पढ़ लिए थे। बीक्यू जो ब्लैक क्वार्टर रोग है उसके लिए जो वैक्सीन का टीका लगता है वो भी तीन माह की उम्र में लगता है और उसकी भी जो मात्रा काम में ली जाती है वो कितनी काम में ली जाती है? पांच एम एल। और ये भी एक वर्ष में एक बार लगाया जाता है। क्लियर बता सकते हैं। फिर आता है FMD, foot and mouth disease रोग, खुरपका और मुंहपका वैक्सीन का जो टीका है वो शुरुआत की छह माह की आयु में लगाया जाता है। दूसरी चीज, इसकी जो मात्रा काम में ली जाती है वो दो एम एल काम में ली जाती है और वर्ष में दो बार, मतलब छह छह माह के अंतराल पर यह लगाया जाता है। क्लियर। फिर आता है ईटी, फड़किया रोग हो जाता है। ठीक है, फड़किया रोग में तीन माह की आयु में पहला टीका लगाया जाता है और इसकी जो मात्रा काम में ली जाती है वो कितनी? दो पॉइंट पांच एम एल काम में ली जाती है और यह भी वर्ष में एक बार ही लगाया जाता है। भैया एक वर्ष में ये टीका भी एक ही बार लगता है। ओके, एंथ्रेक्स या अपन इसको कह सकते हैं पोकनी माता रोग हो गया, जहरबाद हो गया, ठीक है, इस पर इसकी बात कर लेते हैं। तो इसका भी जो टीका है वो तीन माह की उम्र में लगाया जाता है, लेकिन ये ध्यान रख लेना ये मादा में लगाया जाता है या बछड़ी में लगाया जाता है, जो बच्चा है उसमें लगाया जाता है, मादा पशु में लगाया जाता है। एंथ्रेक्स का जो टीका है, एंथ्रेक्स नहीं है ये एंथ्रेक्स है। ओके, इसका टीका मादा पशु में लगाया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको पूछा जा सकता है, ध्यान रख लेना, इंपॉर्टेंट है भैया। एंथ्रेक्स का जो टीका है वो मादा पशु में लगाया जाता है और इसकी मात्रा भी कितनी रखी जाती है? पांच एम एल। और ये ऐसे भी इंपॉर्टेंट है, इसका जो वैक्सीन या जो टीका लगाया जाता है वो जीवन में केवल एक बार लगाया जाता है। कितने बार लगाया जाता है? एक ही बार लगाया जाता है। आरपी, फिर आ जाता है रिंडर पेस्ट। रिंडर पेस्ट का जो टीका है वो छह माह की आयु में लगता है और इसकी जो मात्रा काम में ली जाती है वो एक एम एल काम में ली जाती है और ये तीन वर्ष में एक बार लगता है, अर्थात तीन वर्ष से एक बार लगता है, फिर पुनः तीन वर्ष बाद एक बार फिर लगाया जाता है। क्लियर बताया जा सकता है। तो आपको यहाँ पे टीकों का नाम याद रखना है, कौन सा टीका कब लगाया जाता है, कौन सी आयु में लगाया जाता है। अपन ने उचित समय ने बता दिया, या तो मई जून में या फिर नवंबर दिसंबर में लगाया जाता है। इनकी मात्रा का आपको पता रखना है और वर्ष में कितनी बार लगाए जाते हैं ये आपको पता रखना है। क्लियर बता सकते हैं। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, देखिएगा आगे <clears throat> पीपीआर पेस्टेडेज पेस्टिस, ठीक है, रूमिनेंट की बात कर लेते हैं तो इसका जो टीका है वो तीन माह की उम्र में भेड़ बकरी में लगाया जाता है और इसकी जो मात्रा काम में ली जाती है वो एक एम एल काम में ली जाती है और ये भी एक वर्ष में एक बार लगाया जाता है, ठीक है। फिर आ जाता है ब्रुसेलिस सी नाइनटीन अपने एट नाइनटीन और फिर बात कर लेते हैं केवल मादा में लगता है ये टीका भी और तीन माह की उम्र में लगता है और इसकी जो मात्रा काम में ली जाती है वो भी पाँच एम एल काम में ली जाती है और जीवन में ये भी एक बार लगता है, या तो एंथ्रेक्स एक बार लगता है या फिर अपन बात कर लेते हैं ब्रुसेलोसिस। तो इन दोनों को ध्यान रख लेना, ये केवल मादा पशु में लगते हैं ब्रुसेलोसिस और एंथ्रेक्स का टीका, और दूसरी चीज ये केवल जीवन में एक बार लगाए जाते हैं। क्लियर? चलिएगा नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं। गाय भैंस के तीन माह से छोटे बछड़े को टीके नहीं लगाए तथा भेड़ बकरी में दो माह से कम के मेमनों में टीकाकरण नहीं करे। ये चीज अपन ने शुरुआत में बता दी भाई, मिनिमम जो एज होनी चाहिए वो गाय भैंस में तीन माह होनी चाहिए और भेड़ बकरी में मिनिमम जो एज है वो कितनी होनी चाहिए, दो माह होनी चाहिए, तभी उनमें टीका लगाया जा सकता है। इससे कम आयु के बछड़े और जो मेमने हैं उनमें टीका कभी नहीं लगाया जा सकता। क्लियर? नेक्स्ट अपन बात करते हैं, देखिएगा फिर आ जाता है अपना पशु बीमा, एनिमल जो पॉलिसी है उसके अपन बात कर लेते हैं, बीमा कैसे किया जाता है और कौन सी योजना से अपन को क्या लाभ होता है, इनके बारे में भी अपन को काफी बार पूछा जाता है। चलिएगा पहले पशुपालन विभाग की बीमा योजनाओं की बात कर लेते हैं। गाय की पशु बीमा योजना, ये देखो कौन कौन सी इसमें योजनाएं चलाई गई है, ये योजनाओं के नाम आपको पूछे जा सकते हैं। गाय की पशु बीमा योजना की बात करें तो दूध दुग्ध अक्षय योजना, कामधेनु बीमा योजना इसे कहा जाता है। गोपालक बीमा योजना, इसमें पशुपालक का बीमा होता है। गोपालक बीमा योजना में किसका बीमा करवाया जाता है भैया? पशुपालक का बीमा करवाया जाता है। गोरक्षक बीमा योजना, ये गाय की पशु बीमा योजनाएं है। कामधेनु बीमा योजना ये 1997 से और 1998 में चली थी भैया, ठीक है, में प्रारंभ हुई थी उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे में ये प्रारंभ की गई थी और इसमें 50% अनुदान पर गौशालाओं में, ठीक है, गौशालाओं में अपन बात करें तो नस्ल सुधार के संबंध में ये योजना चलाई गई थी। कहने का मतलब यह है कि 50% अनुदान या सब्सिडी पर गौशालाओं में नस्ल सुधार के लिए कामधेनु बीमा योजना चलाई गई थी। और कब चलाई गई थी भैया? उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे में ये योजना चलाई गई थी। क्लियर बताया जा सकता है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, देखिएगा भेड़ बीमा योजना। भेड़ की बात करें तो इसमें दो योजनाएं चली थी। एक तो देखो अपने चली थी अविकवच बीमा योजना, इसमें भेड़ का बीमा किया जाता है, बिल्कुल सही है, अविकवच मतलब भेड़ का बीमा किया जाता है। अविका पाल, अविका पाल का मतलब आप यहाँ पे समझते हो कि भेड़ को पालने वाला। जीवन रक्षक योजना, इसमें भेड़ पालक का बीमा किया जाता है, बिल्कुल बता सकते हो। अविका पाल मतलब भेड़ को पालने वाला, तो उसका भेड़ पालक का बीमा किया जाता है। अविका कवच, अविकवच मतलब भेड़ का इसमें बीमा किया जाता है। अविरक्षक योजना ये चलाई गई थी।
ऊंट की बीमा योजना की बात कर लेते हैं। ऊंट बीमा योजना, इस योजना में ऊंट का बीमा किया जाता है। ऊंट पालक बीमा योजना, इसमें ऊंट पालक का बीमा किया जाता है, बिल्कुल सही है। ऊंट रक्षक बीमा योजना, क्लियर। फिर बात करें राजस्थान राज्य के डेयरी किसानों से संबंधित प्रमुख योजनाओं का परिचय। अपन बात कर लेते हैं, पहली आती गोपाल योजना। ये योजना 2 अक्टूबर 1990 से राज्य के कुछ जिलों में ग्रामीण युवकों की भागीदारी से प्रारंभ की गई थी। आपको पूछा जा सकता है गोपाल योजना कब शुरू की गई, तो 2 अक्टूबर गांधी जयंती पर, और कब शुरू की गई थी, 1990 में इसको प्रारंभ किया गया था। क्लियर बताया जा सकता है अच्छी तरीके से। चलो दूसरी पर बात करते हैं, आगे आ जाती है पशुधन नस्ल सुधार द्वारा पशुपालकों के आर्थिक स्तर में सुधार लाने एवं युवकों को रोजगार प्रदान करने हेतु गोपाल योजना प्रारंभ की गई थी। क्लियर बता सकते हैं गोपाल योजना क्यों प्रारंभ की गई थी और किस लिए प्रारंभ की गई थी। ओके, आगे गोरक्षक बीमा योजना। गोरक्षक बीमा योजना की बात करें तो ये योजना राज्य में यूनाइटेड इंडिया द्वारा संचालित की गई। इसके द्वारा यूनाइटेड इंडिया द्वारा शुरू की गई थी। इस योजना में गाय मालिक का 1 लाख रुपए तक का दुर्घटना बीमा क्या किया जाता है भैया, दुर्घटना बीमा किया जाता है। बीमा योजना के प्रीमियम पर भी राज्य सरकार द्वारा अनुदान किया जाता है। गोरक्षक बीमा योजना के अंदर क्या किया जाता है, यूनाइटेड इंडिया के द्वारा 1 लाख रुपए तक का दुर्घटना बीमा किया जाता है। क्लियर बताया जा सकता है। ओके, नेक्स्ट अपन बात करते हैं गोपालक योजना में राज्य में संचालित इस योजना के अंतर्गत गाय मालिक का 75,000 रुपए का सामान्य बीमा, भारतीय जीवन बीमा है ना, एलआईसी, ठीक है, भारतीय जीवन बीमा की जनश्री योजना, जनश्री योजना के तहत करवाया जाता है। ओके, इसमें क्या किया जाता है, राज्य में संचालित इस योजना अंतर्गत मालिक का, गाय जो मालिक है उसका 75,000 रुपए का सामान्य बीमा, भारतीय जीवन बीमा जो अपने एलआईसी कॉर्पोरेशन है, भारतीय जीवन बीमा निगम है, उसके द्वारा किया जाता है। इसमें कौन सी योजना के तहत, जनश्री योजना के तहत करवाया जाता है। इस योजना का जो प्रीमियम रुपए पर 200 रुपए प्रति गोपालक है, जिसमें से 125 रुपए का अनुदान देय होता है। क्लियर। इस योजना का प्रीमियम रुपए कितना है, 200 रुपए प्रति गोपालक है, जिसमें से 125 का अनुदान देय है, मतलब ये तो इसको सब्सिडी मिल जाती है। क्लियर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं महिला डेयरी परियोजना। भारत सरकार के महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा वर्ष उन्नीस सौ बानवे से तिरानवे से राज्य में संचालित यह परियोजना महिला सशक्तिकरण एवं आर्थिक स्वावलंबन हेतु महत्वपूर्ण परियोजना है। महिला डेयरी परियोजना कब स्टार्ट की गई थी भैया, उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में ये शुरू की गई थी। और इस योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था भैया, महिला सशक्तिकरण एवं आर्थिक स्वावलंबन हेतु ये योजना शुरू की गई थी।
पशुधन बांझ निवारण शिविर पशुपालकों को अपने पशुओं को बांझ होने से बचाने के उपायों की जानकारी उपलब्ध करवाने तथा ऐसे पशुओं का चिन्हीकरण कर इलाज के लिए ये योजना प्रारंभ की गई थी। भाई कोई भी पशु बांझ नहीं रहे, इसलिए पशुधन बांझ निवारण योजना शुरू की गई थी। ठीक है, इसमें प्रतिवर्ष 912 शिविरों तथा 50 बांझ पशुओं का इलाज किया जाता है। पशुधन बांझ निवारण शिविर के द्वारा प्रतिवर्ष 912 शिविरों तथा 50 बांझ पशुओं का इलाज किया जाता है। क्लियर। प्रति शिविर से 5000 का प्रावधान किया गया है। प्रति शिविर से क्या किया गया भैया? 5000 का प्रावधान भी किया गया है। अब आ जाती है कामधेनु योजना। कामधेनु योजना की मैं बात करूं तो गौशालाओं में दुधारू गोवंश नस्ल सुधार से संबंधित है। इस योजना की शुरुआत सन उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे में हुई। इस पर राजस्थान पशुधन विकास बोर्ड द्वारा 50% अनुदान दिया जाता है। कहने का मतलब कामधेनु योजना में क्या किया जाता है भैया? नस्ल सुधार हेतु, गोवंश नस्ल सुधार हेतु ये परियोजना चलाई गई थी और सत्तानवे अट्ठानवे में ये चलाई गई थी। और इसमें राजस्थान पशुधन विकास जो बोर्ड है वो 50% अपन को सब्सिडी भी प्रोवाइड करता है। क्लियर भैया। नेक्स्ट अपन बात करते हैं राष्ट्रीय गाय एवं भैंस प्रजनन परियोजना। ये 100% केंद्रीय प्रवर्तित परियोजना राज्य में वर्ष 2001-2 से क्रियान्वित की गई जा रही है। यह योजना कृत्रिम गर्भाधान आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन से गाय और भैंस की नस्ल सुधार हेतु प्रारंभ की गई है। यह राष्ट्रीय गाय एवं भैंस प्रजनन परियोजना केंद्रीय प्रवर्तित परियोजना है और राज्य में 2001 और 2002 से ये प्रारंभ की गई है। और इस योजना का जो मुख्य उद्देश्य है वो कृत्रिम गर्भाधान से गाय भैंस की नस्ल सुधार हेतु प्रारंभ किया गया है। क्लियर बताया जा सकता है। नेक्स्ट मैं बात करता हूं अविकापाल जीवन रक्षक योजना। 6 दिसंबर 2004 से ये योजना प्रारंभ हुई थी। अविकापाल मतलब भेड़ से संबंधित, अभी जहां नाम आ रहा है वहां समझ जाना भेड़ से संबंधित योजना पूछी गई है। 6 दिसंबर 2004 से प्रारंभ की गई है। इस योजना में भारतीय जीवन बीमा निगम द्वारा संचालित जनश्री योजना के अंतर्गत राज्य सरकार द्वारा अनुदान प्रदान किया जाता है। ठीक है, कहने का मतलब भैया जनश्री योजना के अंतर्गत राज्य सरकार इसमें क्या देती है, अपन को सब्सिडी वगैरह प्रोवाइड करवाती है। इसमें भेड़ पालक की दुर्घटना, विकलांगता अथवा मृत्यु की स्थिति में उन्हें अथवा उनके परिवार को बीमा क्लेम राशि उपलब्ध करवाई जाती है। अगर इस जो ये योज, अविपालक जो योजना थी इसके अंदर किसी प्रकार का कोई भेड़ पालक जो व्यक्ति है या उसका परिवार में किसी प्रकार की दुर्घटना हो जाती है या मृत्यु हो जाती है तो इनको क्लेम राशि उपलब्ध करवाई जाती है। वो किसके, श्री पालक जो योजना अपन ने बता रखी है उसमें एलआईसी या राज्य सरकार द्वारा अनुदान भी अपन को दिया जाता है।
सरस सामूहिक आरोग्य बीमा योजना वर्ष 2005 से संचालित इस योजना में दुग्ध उत्पादकों को कैशलेस सुविधा प्रदान की गई थी। ये योजना सरस सामूहिक आरोग्य बीमा योजना कब से स्टार्ट की गई थी? वर्ष 2005 से शुरू की गई थी। अब इस योजना में क्या किया जाता है भैया, जो दूध उत्पादक है उनको कैशलेस सुविधा प्रदान की गई थी। जिला उत्पादक सहकारी संघों द्वारा सरस सामूहिक आरोग्य बीमा योजना का तेरहवां चरण शुरू किया गया है। इस योजना के अब तक 12 चरण पूर्ण हो चुके हैं भैया। कहने का मतलब इसके 12 चरण पूरे हो चुके हैं। फिर आता है अविका क्रेडिट कार्ड योजना। अविका क्रेडिट कार्ड योजना की अपन बात करें तो केंद्रीय सहकारी बैंकों के माध्यम से वर्ष 2004-5 से प्रारंभ ये योजना भेड़ पालकों को ऋण प्रदान करने की योजना है। इसमें अपन को क्या करते हैं भैया, अविका क्रेडिट कार्ड योजना चलाई गई है, जिसमें अपन भेड़ों के ऊपर ऋण प्रोवाइड अपन को करवाया जा सकता है, जो केंद्रीय सहकारी बैंक है, ठीक है, सेंट्रल कॉर्पोरेटिव जो बैंक है उनके द्वारा अपन को यहाँ पे अनुदान दिया जाता है। डेयरी विकास बोर्ड योजना, इस योजना में दूध उत्पादकों को एक डेयरी कार्ड दिया जाता है, जिससे डेयरी उद्योगों से संबंधित किसी भी कार्य हेतु पचास हजार तक की राशि निकाली जा सकती है। कहने का मतलब यह है कि इसमें एक पशुओं के लिए कार्ड दिया जाता है। अगर अपन को पचास हजार रुपये तक की राशि का कोई भी डेयरी से संबंधित अगर कोई सामान खरीदना है या कोई पशु खरीदना है तो अपन इसका यूज कर सकते हैं। क्लियर। दुग्ध अक्षय योजना राजस्थान पशुधन विकास बोर्ड द्वारा दुधारू गाय व भैंस के लिए केंद्र सरकार द्वारा परिवर्तित ये पशुधन बीमा योजना राज्य के अधिकांश जिलों में संचालित है। क्लियर। इस योजना का मुख्य उद्देश्य पशुपालकों को आर्थिक सुरक्षा प्रदान करना है। दुग्ध अक्षय योजना का जो मुख्य उद्देश्य है वो क्या है भैया, ये जो योजना है वो राजस्थान के पशुधन विकास बोर्ड जयपुर द्वारा दुधारू गाय व भैंस के लिए केंद्र सरकार द्वारा परिवर्तित ये पशुधन बीमा योजना है। राज्य के अधिकांश जिलों में यह संचालित भी है और इस योजना का जो मुख्य उद्देश्य है वो पशुपालकों को आर्थिक सुरक्षा प्रदान करना है। ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं तो देखिएगा डेयरी उद्यमिता विकास योजना। योजना का उद्देश्य स्वच्छ दूध उत्पादन, अच्छे प्रजनन स्टॉक का संरक्षण तथा असंगठित क्षेत्र के लिए स्वरोजगार पैदा करना है। डेयरी उद्यमी उद्यमिता विकास योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है भैया? स्वच्छ दूध उत्पादन है, अच्छा प्रजनन स्टॉक का संरक्षण है तथा असंगठित क्षेत्र के लिए स्वरोजगार पैदा करना इसका मुख्य उद्देश्य है। NABARD, national agriculture and rural bank की बात कर लेते हैं यहाँ पे, N A B A R D, ठीक है, द्वारा डेयरी लगाने पर अनुदान व ऋण भी दिया जाता है। क्लियर। नाबार्ड जो एक बैंक है, कोऑपरेटिव बैंक है, जो अपन को सब्सिडी या अनुदान पर लोन या ऋण प्रोवाइड करवाता है। चार प्रतिशत ब्याज दर पर अपन को ऋण प्रोवाइड करवाता है, चाहे पशुपालक हो चाहे कृषक हो, उसके लिए ये कार्य करता है। ओके, इस योजना को संशोधित कर 1 सितंबर 2010 से डेयरी उद्यमिता विकास योजना के रूप में लागू किया गया था। जो ये योजना थी इसको संशोधित किया गया, इसमें संशोधन करके 1 सितंबर 2010 से डेयरी उद्यमिता विकास योजना के रूप में इसको लागू किया गया था। क्लियर। नेक्स्ट में बात करता हूं, देखिएगा देवनारायणी योजना। राजस्थान सरकार द्वारा वर्ष 2011-12 से डेयरी विकास हेतु गुज्जर बाहुल्य जिले, जहां पे गुज्जर बाहुल्य क्षेत्र है वहां पे ये योजना चलाई गई। जैसे अपना अलवर हो गया, झालावाड़ हो गया, करौली हो गया, सवाई माधोपुर हो गया, भीलवाड़ा हो गया एवं धौलपुर आदि जिलों में ये योजना संचालित की गई थी। क्लियर। क्यों? क्योंकि इनके जो देवनारायण है वो गुजरों के आराध्य देव है, इसलिए इस योजना का नाम भी देवनारायण योजना रखा गया था। मुख्यमंत्री पशुधन निःशुल्क दवा योजना। राजस्थान सरकार ने पशुधन विकास हेतु 15 अगस्त 2012 से पशु स्वास्थ्य सेवाओं के लिए आवश्यक दवाओं का निःशुल्क वितरण योजना प्रारंभ की गई थी। मुख्यमंत्री पशुधन निःशुल्क दवा योजना, आपको ज्यादातर डेट यहाँ से पूछी जा सकती है, तो 15 अगस्त 2012 से ये योजना शुरू की गई थी। ओके, इसमें दवाइयों का निःशुल्क वितरण किया जाता है। आगे पशुधन आरोग्य चल इकाई। पशु चिकित्सालय से वंचित राज्य के ग्राम पंचायतों के पशुपालकों को उनके घर पर ही पशु चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराने हेतु ये योजना 15 सितंबर, वो 15 अगस्त थी और ये 15 सितंबर 2013 से प्रारंभ की गई थी। ठीक है, इसमें क्या किया जाता है भैया? पशु आरोग्य चल योजना, पशु चिकित्सालय से वंचित जो राज्य की ग्राम पंचायतें हैं उनमें पशुपालकों को उनके घर पर ही पशु चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराने हेतु ये योजना 15 सितंबर 2013 को प्रारंभ की गई थी। कहने का मतलब यह है कि भैया इसमें पशु चिकित्सक के पशुपालकों के घर पे जाकर पशुओं का इलाज कर देता है। क्लियर। बकरी विकास योजना, इस योजना का उद्देश्य प्रदेश के गरीब पशुपालकों को आर्थिक एवं सामाजिक लाभ देना तथा बकरियों की देसी नस्लों का संरक्षण एवं पशुपालकों को रोजगार के नए अवसर प्रदान करना है। कहने का मतलब क्या है कि भैया इस योजना में गरीब पशुपालकों को आर्थिक और सामाजिक लाभ देना तथा बकरियों की देसी नस्लों का संरक्षण एवं पशुपालकों को रोजगार के नए अवसर प्रदान करना इसका मुख्य उद्देश्य है। ओके, नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं। ये योजना वर्ष 2013-14 में राष्ट्रीय कृषि विकास योजना की उपयोजना एनएमपीएस के अंतर्गत बकरी विकास योजना स्वीकृत की गई थी। ठीक है, इसके अंतर्गत इसको स्वीकृत किया गया था। अब आती है सरस लाडो योजना। सरस लाडो योजना की अगर अपन बात कर लेते हैं तो जयपुर डेयरी के द्वारा ये योजना 1 जनवरी 2016 कब चलाई गई थी भैया? 1 जनवरी 2016 से प्रारंभ की गई थी और इस योजना का मुख्य उद्देश्य शिशु कन्या को प्रोत्साहन, लिंगानुपात को बढ़ाना तथा बाल विवाह को हतोत्साहित करना। कहने का मतलब सरस लाडो योजना के तहत ये 1 जनवरी 2016 को चलाई गई थी। इस योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? शिशु कन्या अर्थात और किसी के घर में अगर बेटी जन्म लेती है तो उसको प्रोत्साहन राशि प्रोवाइड करवाई जाती है और मुख्य उद्देश्य इसका लिंग अनुपात को बढ़ाना तथा बाल विवाह का हतोत्साहित अर्थात रोकना इसका मुख्य उद्देश्य है। क्लियर। इस योजना के तहत 1 जनवरी 2016 के बाद पैदा हुई शिशु कन्या को 18 साल बाद उसके विवाह पर रुपए 1 लाख दिए जाएंगे। कहने का मतलब जब शिशु कन्या 18 साल की हो जाती है और इस योजना में उसका रजिस्ट्रेशन करवाया गया है तो 18 साल या विवाह पर उसको 1 लाख रुपए इस योजना के तहत दिए जाते हैं। ठीक है। भामाशाह पशु बीमा योजना राज्य में पशुपालकों के कल्याण के लिए योजना वर्ष 2017-18 से क्रियान्वित की जा रही है। ओके। इस बीमा योजना के अंतर्गत अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, गरीबी रेखा से नीचे के पशुपालकों को मवेशी बीमा प्रीमियम पर 70% तथा सामान्य पशुपालकों को मवेशी बीमा प्रीमियम पर 50% अनुदान प्रदान किया जाता है। ओके, इसमें 70% जो गरीबी रेखा से नीचे है उनको अनुदान दिया जाता है और 50% अनुदान सामान्य जो किसान है या जो पशुपालक है उनको अनुदान दिया जाता है या सब्सिडी दी जाती है। सरस सुरक्षा कवक कवच बीमा बीमा योजना जनश्री बीमा योजना के नाम से भी इसको जाना जाता है। इसकी बात कर लेते हैं तो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना एवं परिवर्तित आम आदमी बीमा योजना दिनांक 1 जून 2018 से लागू की गई थी। ये सारी योजनाएं एक ही है, इनके नाम अलग अलग दे रखे। सरस सरस सुरक्षा कवच बीमा योजना, इसका जनश्री बीमा योजना भी नाम है। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना एवं परिवर्तित आम आदमी बीमा योजना, इन सभी योजनाओं की जो शुरुआत की गई थी वो 1 जून 2018 से की गई थी। क्लियर। राज्य सरस सुरक्षा कवच बीमा योजना, ये योजना 1 जनवरी 2019 से लागू की गई। इस योजना में दुर्घटना, मृत्यु एवं पूर्ण स्थायी अपंगता पर 5 लाख एवं आंशिक अपंगता पर रुपए 25 लाख की बीमा राशि दे है। ठीक है, इसके अंतर्गत योग्य बीमित दुग्ध उत्पादकों को बीमा सुरक्षा प्रदान की गई है। सॉरी, यहाँ 2.5 लाख है भैया, ध्यान रख लेना। अगर आंशिक अपंग होगा तो 2.5 लाख और पूर्ण स्थायी अपंग होगा तो 5 लाख रुपए की बीमा राशि दे है। क्लियर।
मुख्यमंत्री दूध उत्पादक सबल योजना, यह योजना एक फरवरी 2019 से राज्य में संचालित है। सहकारी दूध उत्पादक संघों को दूध की आपूर्ति करने वाले दुधारू पशुओं के पशुपालकों को रुपए दो प्रति लीटर का बोनस दिया जाता है। इस पहल से अनुमानित पाँच लाख से अधिक पशुपालकों को लाभ मिल रहा है। कहने का मतलब क्या होता है भैया, ये जो योजना मुख्यमंत्री दूध उत्पादक सबल योजना है ये एक फरवरी 2019 से प्रारंभ की गई है और इस योजना के तहत सरकारी दूध उत्पादक संघों को दुग्ध की आपूर्ति करने वाले जो पशुपालक हैं उनको दो रुपए प्रति लीटर बोनस दिया जाता है और लगभग इससे अनुमानित पांच लाख से अधिक पशुपालकों को लाभ दिया जा रहा है। क्लियर? मुख्यमंत्री की योजना हो गई, ठीक है। तो ये लगभग सारी अपनी बीमा योजनाएं कंप्लीट है कि कौन सी योजना के तहत कितना अपन को अनुदान दिया जा सकता है, कितना अपन को लाभ मिलता है। क्लियर? ये सारा अपन ने बता दिया। और इसके साथ साथ कौन कौन से पशुओं में कौन सा टीका कब लगाया जाता है और कितनी उसकी मात्रा लगाई जाती है और वो एक वर्ष में कितनी बार लगाया जाता है, तो इन सभी के बारे में अपन ने पूर्ण रूप से संपूर्ण चर्चा कर ली है। और आगे की क्लास में अपन नए टॉपिक के साथ फिर मिलेंगे। आज के लिए इतना ही काफी है। जो भी अपने साथी है उन सभी साथियों को शेयर जरूर कर दीजिएगा, लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा ताकि वो सारे साथी भी क्लास का आनंद ले सके। कल फिर मिलेंगे इसी जोश और जुनून के साथ। लगातार बने रहिएगा mission gyan के साथ। धन्यवाद भी।